आज के इस वीडियो के अंतर्गत हम आपको जन्म का समय की गणना आपको hastrekha के द्वारा करना सिखाएंगे। विशेषतः बहुत सारे व्यक्ति ऐसे होते हैं जिनको अपने जन्म समय में संदेह भी रहता है या किसी किसी व्यक्ति को पता भी नहीं रहता, तो वे व्यक्ति आसानी से इस विधि के द्वारा सटीकता के साथ जन्म का समय ज्ञात कर सकते हैं। विशेषतः यह तरीका थोड़ा कठिन कह सकते हैं और ये भी कह सकते हैं कि इसमें थोड़ा गलती होने की संभावना आपसे हो सकती है कि यदि आपने जो रेखाएं हैं उनको अगर अच्छी प्रकार से भली प्रकार से नहीं देखा तो फिर आपका जन्म समय गलत हो सकता है। तो थोड़ा सा ध्यानपूर्वक आपको इसको कैलकुलेट आपको करना है। तो आप किस प्रकार करेंगे आइए जानते हैं। इसके लिए हम आपको बता दें हैं कि आपको किन किन पर्वतों पर या उंगलियों पर आपको विशेष ध्यान रखना है। एक तो अनामिका उंगली, जो कि ये वाली उंगली आपकी अनामिका उंगली है, इस उंगली के जो तीन पर्व हैं, एक दो तीन, इन तीन पर्व पर जो सीधी खड़ी हुई रेखाएं हैं तो आपको इन खड़ी हुई रेखाओं को गिनना पड़ेगा। साथ ही आपकी मध्यमा उंगली, जो कि आपकी ये वाली मध्यमा उंगली है, इसके भी तीनों पर्व पर एक दो तीन, इन तीनों पर्व पर जितनी खड़ी रेखाएं हैं उनको आपको गिनना पड़ेगा। इसके बाद दो उंगली और दो पर्वत, पर्वत कौन कौन से? सूर्य पर्वत और गुरु पर्वत। सूर्य पर्वत क्या होगा? अनामिका उंगली ये जो है इसके नीचे का जो ये जो क्षेत्र है ये आपका सूर्य पर्वत होता है। ये यहाँ से यहाँ तक ये आपका पर्वत सूर्य पर्वत है। तो इस पर जो भी खड़ी रेखाएं होंगी आपकी इस पर्वत पर उसको देखना होगा। इसी प्रकार से आपका जो गुरु पर्वत है ये आपका तर्जनी उंगली के नीचे का जो क्षेत्र है ये आपका पर्वत गुरु पर्वत है। तो इन सीधी खड़ी रेखाओं को, सीधी खड़ी रेखा कैसे, मान लीजिए ये सूर्य पर्वत है और यहाँ पर एक इस प्रकार सीधी खड़ी रेखा मिल गई आपको। इसी तरह यहाँ पर ये गुरु पर्वत है, इस पर ऐसे खड़ी रेखा मिल गई आपको। तो इस प्रकार से जो आपको रेखा मिली उन रेखाओं को आपको गिन लेना है। तो अब देख, देखते हैं यहाँ पर, देखिए मान लीजिए आपकी सूर्य पर्वत पर यहाँ पर दो रेखे से हैं, इसी प्रकार दो रेखा यहाँ पर भी हैं, दो यहाँ पर भी हैं, मध्यमा पर भी दो दो रेखाएं आपको देखने को मिल गई सभी पूर्व पर पर्व पर। तो ये टोटल कितनी हो गई आपकी, आपकी बारह रेखाएं हो गई। तो ये बारह तो ये हो गई। साथ ही आपको देखना है सूर्य पर्वत पर और बृहस्पति पर्वत पर। मान लीजिए सूर्य पर्वत पर एक रेखा इस प्रकार और बृहस्पति पर्वत पर भी खड़ी रेखा देखनी है सिर्फ, इस प्रकार से एक रेखा आपको मिल गई। तो बारह तो ये हो गई आपकी और दो रेखा ये हो गई, तो आपकी टोटल जो लाइन हो गई वो चौदह रेखा हो गई। अब इसको, इसमें आपको आठ सौ ग्यारह को जोड़ लेना है, ऐड कर लेना है। जब आप 811 में 14 जोड़ोगे तो आपको यहाँ से मिल जाएगा 825। तो मतलब आपको क्या करना है, सभी रेखाओं को पहले जो सीधी खड़ी रेखाएं हैं, अनामिका, मध्यमा और सूर्य पर्वत और गुरु पर्वत पर, उसको जोड़ लेना है। उसके अंदर 811 को आपको जोड़ लेना है। अब जो जोड़कर आता है इन रेखाओं के में 811 को, तो 825 जैसा आया, इसको आपको क्या कर लेना है, फिर 124 से गुना कर लेना है। जब आप 124 से गुना करेंगे तो आपको गुणनफल प्राप्त होगा 102 300। ये मतलब ये आपको प्राप्त हो जाएगा। जो प्राप्त होगा गुणनफल, इसको आपको किससे, 60 से भाग कर देना है। तो 60 से जब आप भाग इसको करोगे, 60 से आपको इसको भाग कर देना है, तो जो भागफल आएगा वो आपके घंटे बन जाएंगे और जो शेषफल आएगा वो आपकी मिनट बन जाएगी समय के लिए। तो 60 से जब आप करोगे तो सबसे पहले एक 60 आ गया यहाँ से आपका, अब यहाँ पर 3 उतार लीजिए यहाँ पर, और यहाँ आपका चल जाएगा सेवन टाइम्स, और ये आपका हो गया 120, और यहाँ 3, और एक यहाँ पर 0 उतार लीजिए, और साथ साथ यहाँ पर एक जीरो और, और यहाँ आपका चल जाएगा सौ। तो ये आपका पूरा शेषफल जो आया यहाँ पे 0 आ गया। और 1705 क्या मतलब शेषफल 0, इसका मतलब क्या होगा, पूरा एकदम कोई मिनट नहीं होगी, घंटे ही रह गए। ये घंटे अगर 1705 है, अगर ये घंटे जैसे कि 24 से ज़्यादा आ रहा है जैसे कि, तो हमें क्या करना पड़ेगा, इसको दोबारा से 24 से भाग देना पड़ेगा। 1705 को क्या करना पड़ेगा हमें, अब 1705 को 24 से भाग देना पड़ेगा। जब आप 24 से चलाओगे इसको तो यहाँ से सा, सात बार चलेगा, एक सौ अड़सठ आ जाएगा, यहाँ दो बचेगा, पाँच बचेगा, चौबीस एकम चौबीस, और यहाँ एक। तो अब ये यहाँ पर ये जो एक क्या आया, एक बजे का मतलब इसका व्यक्ति का समय का जन्म होगा, और ये क्या होंगे, रात्रि के एक बजे का होगा, क्योंकि मिनट क्या आई थी, जीरो आ गई थी, तो ये यहाँ से घंटे, तो कितना एक बजे का समय है। और ये आपको 24 घंटे वाला जो चक्र है उसके हिसाब से आपको देखना है। तो अगर आपका एक आता है तो ये आपका एक बजे का यहाँ पर जन्म होगा।
एक और उदाहरण की सहायता से हम यहाँ पर समझते हैं कि मान लीजिए यहाँ पर सूर्य पर्वत पर एक रेखा है, गुरु पर्वत पर एक रेखा। इसी प्रकार आप देखते हैं अनामिक और मध्यमा में भी तीनों पर पे भी मतलब इसमें एक ही रेखा इधर पहले पर पर देखी गई आपने और मध्यमा आके आपने देखा, हो सकता है आखिरी पर पर एक रेखा, मतलब आपने चार ही रेखा देखी। तो नियम के अनुसार इस चार में क्या कर देना है, टोटल रेखाओं में 811 को आपको जोड़ देना है, तो यहाँ से आपका 815 आ जाएगा और फिर 815 को 124 से गुना कर देनी है, तो यहाँ पे आपका 101 0 60 ये आ जाएगा। इसको आपको क्या करना है, 60 से भाग देना है, 60 से इसको भाग दे देना है और जब इसको आप 60 से भाग दोगे 360 और ये आपका 506 और यहाँ से आपका आठ बार चलाओगे तो 480 और 6 यहाँ पर और ये जीरो और उतार के और यहाँ आपका चल जाएगा चार बार 240 और ये आपका आ गया 20। इसका मतलब, और हम बताते हैं आपको कि ये आपका क्या होता है कि जब 60 से इसको भाग दोगे तो ये आपका क्या बन जाएगा, घंटे, और यहाँ आपका ये आप क्या आ गया, मिनट में आएगा। तो अब क्या होगा, ये जो घंटे आए हैं सोलह सौ चौरासी, ये जब 24 से ज़्यादा आते हैं तो इसको दोबारा से आपको क्या कर लेना है, 24 से भाग देनी है, जो शेषफल आएगा वो आपका उतने बजे का आपका जन्म होगा। तो अब यहाँ पे सोलह सौ चौरासी को क्या करना है आपको, यहाँ पर आपको सोलह सौ चौरासी को आपको भाग दे देना है 24 से। तो यहाँ पर जब 24 से आप भाग दोगे तो आपका सेवन टाइम्स ये चल जाएगा, सात बार एक सौ अड़सठ आ गया। और यहाँ आप जब आप ये चार उतारोगे तो यहाँ जीरो लगाकर तो ये आपका आ गया। तो इसका मतलब ये क्या होगा, चार, और हमने बताया 24 घंटे के चक्र के अनुसार, तो ये चार आपका ये आ गया जो आपका चार घंटे आ गया, और ये 20 मिनट आई थी आपकी जो हमने देखा था शेषफल, जब हमने 60 से भाग किया था जिसमें भागफल सोलह सौ चौरासी आया था। तो ये जो चार बजकर बीस मिनट, और ये क्या होगा, ये आपका 24 घंटे के चक्र के अनुसार, तो ये ए एम आपका प्रातःकाल का आपका हो जाएगा। तो इस प्रकार आप अपना जन्म का समय ज्ञात कर सकते हैं। अनामिका, मध्यमा, सूर्य पर्वत, गुरु पर्वत पर खड़ी रेखाओं को गिनकर 811 उसमें जोड़कर उसमें 124 से फिर गुना करनी है और फिर उसको 60 से भाग देना है। जो शेषफल आएगा वो मिनट हो जाएगा और जो भागफल आएगा अगर वो 24 से ज़्यादा है तो उसको फिर से आपको क्या करना है, फिर से आपको 24 से भाग करना है, क्योंकि 24 घंटे के पीरियड के अंतर्गत हमें घंटे निकालने हैं। तो जो आएगा तो इस प्रकार से 24 घंटे के चक्र के अनुसार उसको आप समय दे देना कि इस समय पर व्यक्ति का जन्म हुआ है।
तो आप इसको निकालिए, आप कमेंट सेक्शन में बताइए कि आपका इस विधि के अनुसार कितनी एक्यूरेसी के साथ जन्म का समय आ रहा है। तो मित्रों, जानकारी अगर आपको अच्छी लगी वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। जय माता दी।